हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है twelfth principle of fourteen principle of management का, जो कि stability of personnel. Stability of personnel मतलब ये होता है कि जो आपका स्टाफ है, जो आपका पर्सनल है, ठीक है, वो स्टेबल रहे हैं लॉन्ग टाइम तक के लिए आपके लिए काम करे। ऐसा नहीं हो कि वो उसने ज्वाइन करा है और विद इन अ ईयर और within a period of six month वो छोड़ के चले जाए। तो ये एक मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने एम्प्लॉयज़ को सिक्योरिटी, जॉब सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाए अच्छी तरीके से। अगर आपका पर्सनल, आपका स्टाफ लंबे समय तक बना रहेगा आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, तो उससे आपकी ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी बढ़ेगी। इसी के साथ साथ एम्प्लॉयज़ को अपना टैलेंट शो करने का भी मौका मिलेगा। और अगर अपन ऐसा नहीं करते हैं तो क्या होगा कि आपको नए एम्प्लॉयज़ हायर करने पड़ेंगे, तो उनको वापस ट्रेनिंग देनी पड़ेगी अपने एम्प्लॉय, अपने काम के अकॉर्डिंग, ऑर्गेनाइजेशन के काम के अकॉर्डिंग, तो उससे ट्रेनिंग कॉस्ट भी बढ़ेगी। तो अगर आप स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल रहता है, यानी जो आपका स्टाफ है वो बना रहता है आपके इसमें, तो आपको जो ट्रेनिंग कॉस्ट है वो भी हट जाएगी आपकी। तो इसलिए स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल के लिए आपको दो काम करने होते हैं। पहले तो आप जब सिलेक्ट करो उसको, यानी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है उस टाइम पे ऐसे सिलेक्ट करो कि आपको पता पड़ जाए कि वो जो बंदा बंदी आप सिलेक्ट करो अपनी कंपनी के लिए वो बना रहेगा लॉन्ग टाइम के लिए। एक पूरा प्रॉपर प्रोसीजर्स के, पूरा रिगरस प्रोसीजर के थ्रू उसको निकालो। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको जॉब सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी पड़ेगी। ये मैनेजमेंट का काम होता है कि वो अपने पर्सनल के लिए एक जॉब सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाए, ऑफर करे। अगर वो ये नहीं करता तो पर्सनल, पर्सनल यानी जो स्टाफ है आपका वो जॉब स्विच कर लेगा। और तीसरी चीज़ हम ये बोल सकते हैं कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में एक पर्टिकुलर अच्छे वे में उसको एक अच्छा काम दो, उसका जो काम है वो बार बार चेंज ना करो। जैसे इसमें एग्जांपल में देके रखा हुआ है कि शाम ने एक वेल नोन होटल ज्वाइन करा था और एक ही साल में उसकी इच्छा हुई कि वो उसने डिसाइड करा कि अपनी जॉब क्विट करेगा। उसका डिसीजन था फ्रस्ट्रेशन की वजह से। फ्रस्ट्रेशन को किस चीज़ को लेके हुई कि उसको शिफ्ट करते रहते थे। उसको कम से कम पाँच बार शिफ्ट करा था एक साल के अंदर, या तो वन ब्रांच से अनदर ब्रांच में, या फिर डिपार्टमेंट से डिपार्टमेंट चेंज कर रहे थे, या फिर सेम ही डिपार्टमेंट में अलग अलग काम दे रहे थे। तो इसमें जॉब सिक्योरिटी उसको नहीं लगी, ठीक है, तो उसने आ, सोचा कि मैं अपनी जॉब क्विट कर देता हूँ और नेक्स्ट जॉब पे कहीं पे अप्लाई कर दूंगा। तो इससे क्या स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल नहीं रहा। तो आपको स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल रखना है और अपने जो एम्प्लॉयज़ है, अपने जो आपके जो पर्सनल है, उनको आपको जॉब सिक्योरिटी ऑफर करना है। अब बात करते हैं effects of this principle. Instil a feeling of job security. अगर आप स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल प्रिंसिपल यूज़ करते हैं तो जॉब सिक्योरिटी का फीलिंग इंस्टिल कर सकते हैं एम्प्लॉयज़ के अंदर। रिसोर्सेज का ऑप्टिमम ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो जाएगा, जॉब सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा एम्प्लॉयज़ का। अगर हम ये चीज़ अप्लाई नहीं करते हैं या ये एप्लीकेशन, ये प्रिंसिपल का एप्लीकेशन नहीं करते अपने ऑर्गेनाइजेशन में, तो इट ले it may lead to high लो लेबर टर्नओवर मतलब क्या होगा कि जो लेबर का टर्नओवर है, जो स्विच करते हैं, जो लेबर छोड़ छोड़ के चले जाते हैं, उसका जो डिग्री है वो बढ़ जाएगी। यानी बहुत बार आपके कंपनी में लोग आएँगे जॉब करने के लिए और छोड़ छोड़ के चले जाएँगे। उससे एक्सपेंसेस बढ़ जाएँगे, ठीक है, क्योंकि सिलेक्शन प्रोसेस बार बार आपको करनी पड़ेगी। फिर फ्रीक्वेंट शिफ्टिंग में लीड टू जॉब डिससेटिस्फेक्शन और फ्रीक्वेंट अगर जैसे कि आप जॉब स्विच करते हैं लोग तो एक कम, कहीं ना कहीं कंपनी की इमेज भी बेकार हो जाती है और जॉब डिससेटिस्फेक्शन भी रहता है एम्प्लॉयज़ के अंदर या जो वर्कर जो आपके यहाँ काम कर रहे थे उनमें।